मूवी की स्टार्टिंग में हम सोफिया नाम की लड़की को देखते हैं जो पने बॉइफेरेंट नाचो के साथ इंटिमेट हो रहे ही थी वो दोना साथ में लिविन में रह रहे थे वो दोना करीब आते और इसके बाद सोफिया अपने इंटरव्यू के लिए चली जाती है न कि एजुकेशन भी उतनी जादा स्ट्रॉंग नहीं थी पर फिर भी उसने अपने फिक डॉकुमेंट्स वहाँ पर दी हुए थे जब सोफिया का इंट्रू चल रहा था तब उसी के बीच एक क्लाइंट का कॉल आता है बेट्रिस ने उसे का कि इस क्लाइंट को तुम हैंडल कर होते हैं सोफिया नाचो को बताती है कि जौब मेरे लिए बहुत इंपोर्टन्ट है जिसके अंडर वो काम करने वाली है वो एक सेल्फ मेड हूमन है मुझे उनसे बहुत इंस्पिरेशन मिलती है सोफिया बीट्रिस के सक्सेस से काफी अट्रेक्टेर थी वो उसी टाइप के और देगी और उसे सब को जो गाइड करती है मिटिंग स्टार्ट होने के बाद सोफिया बाहर से मिटिंग को देखने लगे मिटिंग बहुत ज़्यादा लॉंग चलती है रात हो चुकी थी और सोफिया फिर वही पर सो जाती है मिटिंग घतम होने के बाद बीट्रिस सोफि और उसके साथ intimate होती है उसकी जब जादा हो गई थी और इसी वज़े से वह एफर्स नहीं डालना चाहती थी उसकी डिजायर कंप्लीट करने के लिए यही वह किया करती थी जब रैंडम लड़का उसके पास आता है तो उसके साथ जब वह इंटिमेट हो रही थी तो बीच में रूख जाती है उसे बहुत ही इरिटेट फील होता है इसके बाद नेक्सिन में बीडरीस को एक डॉक्टर के पास देखते हैं वो बात बात में कहती है कि आज कल के जनरेशन के बच्चे किसी भी चीज़ के लिए तभी रेडी हो जाते हैं किसी भी जीज़ के बारे में उस इसके बाद हम बीडरीस को बाट टब में देखते हैं जाव और वो खुद को प्लीज कर रही थी उसके भी कुछ नीड्स हैं पर एज जादा होने की वज़े से इस पर वो कुछ काम नहीं कर पाती थी नेक्सिन में सोफिया को देखते हैं जो रोज अपनी प्रेगनसी टेस् बीडरीस ने हमेशा अपने काम पर फोकस किया इस वाद सोफिया के बहुत बड़ा शौक था वचर्च जाती और फादर से कंफेस करती है कि मैं अब मा नहीं बनना चाहती अपने अंदर पल रहे बच्चे को अबॉट करने वाली थी फादर ने सोफिया को समझाने की कोशिश की कि दुनिया में इससे बड़ा पाप नहीं हो सकता सोफिया रोते हुए वहाँ से चली जाती है नेकसेन में बेटरिस और सोफिया एक मिटिंग के लिए गए थे वहाँ पर सोफिया बहुत यची तरीके से बेटरिस के क्लाइन को हैंडल करती है उसने बेटरिस को भी बहुत यची कमपनी थी खुश होकर मिटिंग खतम होने के बाद बेटरिस सोफिया को अपनी company में एक permanent job offer कर दिया ये सुनकर Sophia बहुत खुश हो गई थी Sophia finally उस company का हिस्सा है और साथ में Beatrice की assistant भी उसे company में एक hire post दिला रही थी इसके वाद Sophia को एक company के employee को fire करना था उस employee के contract पर sign करवाने का काम Sophia का था Sophia उस employee के पास गए वो एक lady थी Sophia ने उसे कहा कि आपने 10 दिन holiday के लिए चुटी ली थी और इसी वज़े से company ने आपको यहाँ से निकालने का फैसला लिया है वहती कि मेरा reason valid था 10 दिन के holiday में भिमार थी इस वज़े से लिया था मेरे पास medical certificate भी है उस lady को baby हुआ था और इसी वज़े से यह सब problem आई थी यह सब सुनने के बाद भी Sophia उसकी बाद नहीं मानती और फिर employee को company छोड़ कर जाना पड़ता है यहाँ में पता चलता है कि Beatrice और उसकी companies के values में था कि अगर कोई भी employee pregnant हो जाती है तो फिर वो अपने काम पर 100% focus नहीं कर पाएके company को आगे नहीं बढ़ावाएके और इसी वज़े से जब भी employees pregnant हो जाती थी तो उन्हें fire कर दिया जाता था Sophia उस employee के contract paper sign करवाने के बाद Beatrice के cabin में आती है Beatrice Sophia से कहती है कि जिन लोगों को baby हो जाता है वो अपने काम पर focus नहीं कर पाते है ऐसे लोग मेरी company के लिए useless है ये सुनकर Sophia रोने लगके क्योंकि वो भी pregnant थी है रोते हुए Sophia को vomiting हो गए ये देखकर Beatrice समझ जाती है कि Sophia भी pregnant है Sophia को realize हो गया था कि अब उसका job चला जाएगा अब Sophia इस baby को abort करने वाली थी ताकि इस company में हो रह सके अपने life में success उसके लिए बहुत important था ये सब बात वो Beatrice को बताती है वो गहती कि please मुझे company से मत निकालो वो खुश भी कर सकती थी Beatrice Sophia से बुछती है क्या तुम pregnant हो इसके बारे में तुमने किसी को बताय हुआ है Sophia कहीती कि सिर्फ आपको बता है मैंने ये बात मेरी boyfriend या फिर family किसी को भी नहीं बताई next scene में हम Beatrice को अपने lawyer के साथ देखते है वो discuss कर रही थी कि सरोगसी किन किन चीज़ों में legal और illegal है उसका friend ये पूछने का उसका reason पूछता है Beatrice कहती है कि मैं माँ बनना चाहती हूँ पर मुझे शादी नहीं करने मेरे company में Sophia नाम की एक employee है मेरी assistant है और हो pregnant है अपने job छुट जाने के डर से हो baby को अपॉट करवाना चाहती थी अब उसी baby को मैं adopt करना चाहती हूँ Beatrice के friends उसे congratulate करते है उसे help करने का वादा करते है Beatrice भी Sophia से बात करती है कहती है कि मैं तुम्हारी baby को adopt करना चाहती हूँ इससे तुम्हें भी फायदा होगा और मैं भी माँ बन सकूँगी Sophia इस बारे में सोचने लगके पर initially उसे idea सही नहीं लगता उसे डर था कि उसे बाद में job से निकाल दिया जाएगा Already उसने join करने के वक्त अपने documents fake दिये थे ये crime था और इस वज़े से उसे jail में भी डाला जा सकता था Sophia फिर सोचती है कि अगर उसे life में आगे बढ़ना है तो उसे heart decision लेने पड़ेंगे Finally फिर वो Beatrice को अपना baby देने के लिए ready होती है Beatrice Sophia से कहती है ये pregnancy के बचे होए months में तुम्हें मेरे साथ रहना पड़ेगा वो चाहती थी कि Sophia के pregnant होने की बात उसके अलावा किसी को भी नहीं पता चले Beatrice Sophia के हर एक चीज़ का ध्यान रखना चाहती थी वो चाहती थी कि Sophia को pregnancy के वक्त सभी चीज़े मिले उसकी अच्छे से care हो इसके लिए अब Sophia को अपने boyfriend को छोड़ कर जहाँ पर भी Beatrice कहेगी वहाँ बस six months के लिए जाकर रहना पड़ेगा Sophia इस बात के लिए मान जाती है और surrogate mother की agreement पर sign करती है officially वो surrogate mother बन गई थी Sophia फिर नाचों से मिलने के लिए जाती है तो से गयती है कि मुझे इस city छोड़ कर जरा दूर जाना पड़ेगा six months के लिए उप प्रोजेक्ट पर काम करेगी उसके बाद हो वापस आएगी उसे कहती कि मुझे assistant manager की post में लिए और salary भी double हो चुकी है ऐसा actual में भी होने वाला था Sophia को surrogate mother बनने के लिए बहुत सारे पैसे मिलने वाले थे company में भी उसे promotion मिल रहा था इस deal से उसका बहुत फाइदा था नाचो को Sophia की बात अच्छी नहीं लगती तो नहीं चाता था कि Sophia उसे छोड़ कर कहीं पर भी जाए वो Sophia को जाने के लिए मना करता है पर Sophia ने finally उसे convince करी दिया Beatrice एक दिन Sophia को शेह से बाहर काफिर दूर जगा पर एक luxurious घर पर लेकर जाती है वही बस Sophia रहने वाली थी उस घर को देखकर Sophia बहुत ही हमेज हो जाती है घर में Sophia को pregnancy की वर जो भी लगेगा वो हर एक चीज थी Sophia के लिए Beatrice ने एक private shape भी अपवाइंट किया था Sophia के लिए best food क्या रहेगा यह सब decide करकर वही सब उसके लिए cook करने वाले थे कैसे बन गया था सुबह उटकर pregnancy की exercise करनी थी इसके बाद पूरे दिन सिर्फ अराम करना था हर रात Beatrice उसे उसके तबियत के वारे में पूछती थी क्या सब कुछ ठीक है ऐसे ही एक विग Sophia बहुत enjoy करती है एक दिन जब वो अपना भूक रख रही थी तब उसने realize किया कि उसके कमरे में cameras लगा हुए है इस बात से वो बहुत ये surprise हो जाती है क्योंकि हमेशा उसे record किया जा रहा था रात में Beatrice घर आने के बाद Sophia उसे बुछती है क्या तुम मुझ पर नज़र रख रही हो Beatrice कहती कि मैं ऐसा नहीं कर रही Sophia उसे cameras के बारे में पूछती है Beatrice कहती है कि cameras सिर्फ security purposes के लिए है तुमारी security मेरे लिए बहुत important है Sophia कहती कि इस तरीके से surveillance में मैं नहीं रह सकती Beatrice ने कहा कि मैं उन cameras को हटा दूँगी फिर से सारी चीज़ अब normal हो गई थी Sophia की assistant की position पे company में दूसरी lady आ गई थी Beatrice Sophia से कहती है तुमें promotion चाहिए था अब वो तुमें मिल चुका है अब slowly slowly Beatrice का Sophia की baby के लिए obsession बढ़ने लग गया था हम देखते हैं कि Sophia का cell phone खो गया था वो काफी दिन से अपना cell phone ढूनने की कुशिश कर रही थी लेकिन उसे वो मिल ही नहीं रहा था Sophia को नाचो से बात करने थी और इसी हज़े से अपने मेड से वो cell phone मांगती है हरानी की बात ये थी कि मेड के पास भी cell phone नहीं था Sophia ज़रा tension में आने लगके वो सोचती है नाचो अब क्या सोच रहा होगा रात में जब बेटरीस सोफिया से मिलने के लिए आई तो सोफिया बेटरीस का बदाती है कि मेरा cell phone गूम हो के आई बेटरीस कहती है कि कल में तुमें नया cell phone ला कर दूँगी अब हम कुछ दिनों बाद सोफिया का अल्टरा सौन देखते हैं सोफिया का बेबी डिस्पलेबर साफ साव दिख रहा था हम लोटिस करवाते हैं कि बेटरीस उस बेबी को देख कर बहुत ही जादा excited थी वो ऐसे behave कर रही थी कि जैसे वो बेबी उससे बात कर रहा था हम देख सकते हैं कि सोफिया से जादा बेटरीस ही उस बेबी के लिए obsessed हो गई थी सोफिया एक दिन अपने मेड को कहकर बंगले के उपर वाले रूम में जाती है वहाँ पर बेटरीस ने आने वाले बेबी के लिए कमरा बनाया था उस कमरे में बच्चों के सारे फेवरेट खिलोने थे सोफिया रियलाइस करती है कि बेटरीस बेबी के लिए कितनी सीरियस है इसके बाद बेटरीस सोफिया के लिए एक पपी खरीद कर लेकर आती है इससे सोफिया बोर नहीं होगी एक दिन सड़नली सोफिया रियलाइस करती है कि कुछ दिनों से मेड घर पर नहीं आई नारती है और वापस पूल में गिरा देती है उसे कहती कि तुम्हें स्विमिंग के स्टेप कंप्लीट करने पड़ेंगे उसी के बाद तुम पूल से बाहर निकल सकती हो सोफिया इस बात से बहुत जादा हैरान हो गई थी क्योंकि इतनी छोटी चीज पर बीट्रिस को उसने टाइम गुस्य होता देखा था इस बात को इंग्णोर कर देती है कुछ दिन बाद सोफिया का बड़े था तो बीट्रिस को रिक्वेस्ट करकर नाचों से वीडियो कॉल पर बात करने की रिक्वेस्ट करती है बात करते वक्त सोफिया रोने लग गई थी वह काफी समय से ना इकरी नहीं है वो एक सिंपल से कॉलेस्ट से ग्रैज्वेट थी इस बात से भी अधरी बहुत जादा घुस्स अघर नहीं करती है उस तरह सोफिया बिना बीट्रिस को बताए उस जगा से भागने की कुशिश करती है उसी वक्त भहाँ पर बीट्रिस आके वो सोफिया को रो निकालने के लिए कहा था पर बीट्रिस ने निकाले नहीं थे इस चीज़ से बहुत ज्यादा टेंशन में आ जाती है क्योंकि वहाँ के फेंस में इलेक्ट्रिसिटी थे सोफिया के बारे में पता नहीं था वो फेंस के पास गए और जटका लगकर वही पर नीचे गिर जाती ह जल्दी से बीट्रिस वहाँ पर पूँच के उसे मेडिकल हेल्प दिलवाती है परल्ल में नाचो को देखते हैं उस शुफिया पर चीट करने वाला था पर तभी नाचो रियलाइज करता है कि उस सोफिया से बहुत प्यार करता है यह उसके साथ नहीं कर सकता अब नाचो सो सोफिया के अद्रेस पूश्टा है एक इंप्लोई नाचो सोफिया के बंगलो के बारे में बता देता है नाचो वे सीधा बंगलो की तरफ जानने लग गया पुलिस को कॉल करने के लिए चैशन और पुलीस की टरफ भागने लगता है यह मेंट पर नाचो की टेथ हो गई अगर नाचो पूलीस के वास बहुत जाता तो बीट्रिस को अपना बेवी नहीं मिलता और एक कभी नहीं चाती थी बीट्रिस जब रियलाइस करती कि उसने मर्डर किया तो खुद रोने लग गई बीट्रिस रात को घर पहुचे और उसने ऐस जब डिनर कर रहे थे तो सोफिया कुछ बहाना करकर किचन में जाती है वासा इक खुड़न पीज को लेकर फीछे से बीट्रिस पर हमला गर देथी है बीट्रिस वही पर नीचे़ गे सब्स्रेइल उसनेहीं बताती है और बीट्रिस को वही भर बान कर चली हैइं बेटरिस सोफिया से पानी मांगती है पर सोफिया उसे पानी भी नहीं देती है नेक्स दे सोफिया बेटरिस के पास आकर उसे पूछती है कि पैसे कहा पर है उसने उसे लॉकर का पासवर्ड पूछा सोफिया फिर उस लॉकर से पैसे निकाल लेती है पैसे ले जाते वाग सोफिया ने बीटरिस से का कि अगर तू मेरे पीछे आई तो तुमने जो मुझे से कॉंट्रेक्ट साइन करवाय था इसके वारे मैं मैं सब को बता दूंगे इससे तुम्हारी बहुत बदनामी होगी इसके बाद सोफिया वहाँ से अपने पपी मैक्स को लेकर चली जाती है तभी पीछे से बीटरिस आके उस वाटर फोग हो जाता है उसके टीलेवरी का टाइम आ गया था और वही पर उसकी एंड हो जाती है अगर आपको एक्सेशा लगा तो इससे लाइक और कमेंट जरू कर दीजएगा बहुत सारे मुवीज लेकर आता रहता तो फ्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल और डिविशन आइकों देने मत भूलेएका हम फिर से मिलेंगे और एक निम्हों के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिए